आज की वीडियो में हम लोग अप्लिकेशन कैसा लिखते हैं अपने वाइस चांसलर को इनुवर्सिटी को वो देख सकते हैं अभी यह अप्लिकेशन जो है हमारे सिनियर के द्वारा लिखी गई है यहाँ आप देखिए अप्लिकेशन लिखते समय कुछ बातों का ध्यान रख माइग्रेशन मिलता है इनुवर्सिटी से जब आप एक इनुवर्सिटी से दूसरे इनुवर्सिटी को स्विच करते हैं नए इनुवर्सिटी में नाम लिखवाने जाते हैं तो आपका पुराना जो इनुवर्सिटी होता है पिछला इनुवर्सिटी का माइग्रेशन मिलन शुरू हो जाता है तो उसी की रिगार्डिंग या अप्लिकेशन है आप सबस सकते हैं तो आप यहाँ पर अप्लिकेशन तो लिखिना आता ही होगा वायस चांसल स् dull उसके बाद बाकी plant new खाइ starch शन्लिकेशन का नाम यहांपर लिखिते ना है सब्जेक्ट मिं लिखिते ना है की आप किसली अपने केकेसल लिख रहे हैं उसके बाद रिस्पेटेट थीन आपने बारें में थोड़ा सा तुमिट्ट दिस्पेक्ट आई वुड लाइक तु स्टेट रैट से डेट अपना नाम अपन है कौन से कॉलिश से हैं फिर आप रिजन बताइएगा आप ग्रेजुएशन जो है कहां से किये हैं फिर आप यह माइग्रेशन क्यों चाह रहे हैं वह भी लिख देना है अब आई अपना आम क्लास का जो रॉल नंबर था कॉल्एज का रॉल नंबर उसके बाद इनिजिट्रेटी का रॉल यह सब कर लेने के बाद डेट वगहरा मेंसिन कर देना जिस डेट को आप लिक रहे हो आपने तौपिक और वाडिंग रॉड़एं आप application लिखते हो, through the principal आप लिख रहे हो, तो सबसे पहले आपको principal का sign होना चाहिए आपके application पर, तो आप अपने college के principal से sign करवा लेना है, और यहाँ पर date वगेरा से आ जाएगा, उसके बाद आप इस application को forwarding करवा सकते हो, forwarding करवाने के लिए, या तो आपका college आपका forwarding कर अब देद होगे university में, तो university वाले आपके migration दे देगे, अगली वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे submit करना है, migration कैसे apply करे, आज के लिए वस इतना ही